नमस्कार साथियों, vision for success YouTube channel पे आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं भारत के त्रिपुरा के धलाई ज़िले के सलीमा इलाके के अंदर एक होग बेजर्स नाम का स्तनधारी पाया गया है, जो पहली बार मिला है। होग बेजर्स नाम का एक स्तनधारी है। इसके बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। आप वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब करें ताकि आपको एजुकेशन से संबंधित ऐसी ही जानकारियाँ समय समय पर मिलती रहेगी। अब बात करते हैं होग बेजर्स की। बहरहाल ये भारत के त्रिपुरा राज्य के धलाई ज़िले के सलीमा इलाके के अंदर मिला गया है और एक लुप्तप्राय प्रजाति के तीन होग बेजर्स पाए गए। पहली बार त्रिपुरा के में दुर्लभ प्रजाति के होग बेजर्स पाए गए। हालाँकि इसके पहले यह भारत के लास्ट ईयर यह भारत के आसाम और पूर्वोत्तर के कई इलाकों के अंदर ये होग बेजर्स देखे गए थे। अगर मैं होग बेजर्स की देखने के पश्चात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इसकी रेस्क्यू किया है। रेस्क्यू करने के पश्चात इसे सिपाही जाला वन्यजीव अभ्यारण्य के अंदर रखा गया है। सिपाही जाला वन्यजीव अभ्यारण्य के अंदर रखा गया है। ये एक प्रकार का स्तनधारी है जो मुख्य रूप से बियर या बियर या सुअर के समान दिखाई देता है। अब होग बेजर्स एक सर्वाहारी प्रकार का प्राणी है जो मुख्य रूप से शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का होता है। शिकार के कारण आईयूसीएन के अंदर बहरहाल इसकी स्थिति थोड़ी खराब है। होग बेजर्स को ग्रेटर होग बेजर्स के नाम से भी पुकारा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम आर्कटोनिक्स कोलेरिस है। इस दुर्लभ प्रजाति में सुअर और भालू की दोनों की विशेषताएँ मुख्य रूप से इसमें पाई जाती है। आईयूसीएन की जो होग बेजर्स है, उसके अंदर उसने आईयूसीएन ने होग बेजर्स को मुख्य रूप से तीन कैटेगरियों के अंदर कैटेगराइज किया गया है, जिसके अंदर पहली, पहला जो है ग्रेटर होग बेजर्स है, एक है नॉर्दर्न होग बेजर्स और एक है Sumatra hog badgers. Greater hog badgers actually के अंदर अगर अपन देखें तो आईयूसीएन की जो लिस्ट है उसके अंदर लुप्त प्राय प्रजातियों के अंदर लिस्टेड है और अन्य दो दो प्रकार के होग बेजर्स हैं, जिसके अंदर नॉर्दर्न होग बेजर्स की बात करें या सुमात्रा होग बेजर्स है, ये आईयूसीएन की एलसी कैटेगरी के अंदर लिस्टेड है। शिकार के कारण आईयूसीएन की जो रेड डाटा बुक है उसके अंदर इसकी स्थिति खराब होती जा रही है और इनकी संख्या तेजी से घटती जा रही है। अगर इसके वितरण की मैं बात करूँ तो मुख्य रूप से यह मध्य दक्षिण एशिया के पर्वतीय जंगलों पर्वतीय जंगलों में पाए जाते हैं। इसके साथ साथ ये मुख्य रूप से थाईलैंड थाईलैंड में भी ये पाए जाते हैं। इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप में भी ये मुख्य रूप से पाई जाती है। इसके साथ ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, जहाँ ट्रॉपिकल एरियाज होता है वहाँ मुख्य रूप से पाए जाते हैं। जैसे वियतनाम है, कंबोडिया है, लाओ लाओस है, इसके आसपास इलाकों में पाए जाते हैं। और भारत में होग बेजर्स की प्रजाति जो पूर्वी राज्यों के अंदर मुख्य रूप से पाई जाती है। लास्ट बार से आसाम के अंदर देखा गया था और इस बार से त्रिपुरा के त्रिपुरा के धलाई ज़िले के सलीमा एरियाज़ के अंदर देखा गया है। ये संपूर्ण जानकारी थी। ये संपूर्ण जानकारी थी। वर्तमान में मिले थ्री इन डेजर्ट जो इस, इसकी स्पीसीज मिली है हॉग बेजर्स की जो स्पीसीज मिली है उसके बारे में बातचीत थी और हॉग बेजर्स कौन सी कैटेगरी के अंदर आईयूसीएन के अंदर आता है तो लुप्त प्राय प्रजातियों के अंदर आता है और उसकी दो जो और जातियाँ है वो एलसी कैटेगरी के अंदर लिस्टेड की गई है जो लिस्ट कंसर्न है। इसके पश्चात ये वर्तमान समय के अंदर कहाँ मिली है तो मैंने आपको बताया कि त्रिपुरा के धलाई जो धुलाई जो जिला है और उसके सलीमा एरियाज़ की मिली है और सिपाही जाला वन्य जीव अभ्यारण्य है, उसके अंदर फॉरेस्ट पर्सनल ने उसे रेस्क्यू किया है। ये संपूर्ण जानकारी थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।